हलो एवरिवन मैसल्फ मिनाक्षी और वेलकम तो मैं यूटूब चैनल लग्शूरियस इंस्पिरेशन आइकॉनिक जहां मैं आप लोग को बताती हूं लग्शूरियस चीजों और मशूर लोगों के बारे में आज मैं आप लोग को बताऊंगी एक ऐसी लग्शूरियस कार के बारे में जिसे देख कर आप लोग उसको खरीदना चाहोगे लेकिन इस कार को खरीदना आम लोगों के बसकी बात नहीं है तो चलिए स्टार्ट करते हैं Most Luxurious Car in the World Rolls-Royce Boat Tail जैसे कि आप लोग को पता है Rolls-Royce इस दुनिया की सबसे लग्शूरियस कार्स मैनुफेक्चरिंग कमपनी इसमें से एक है तो Rolls-Royce कमपनी ने 27 में 2021 में अपनी सबसे लग्शूरियस Rolls-Royce कार बिल्ड की और Rolls-Royce के लिए भी इस कार को बनाना सबसे इंपोर्टेंट प्रोजेक्ट था Rolls-Royce की हर एक कार एक्स्ट्रा ओर्डिनरी होती है और वो अपने आप में स्पेशल होती है लेकिन उसे भी जादा इस्पेशल Rolls-Royce के कोच बिल्ड क्लाइन्स होते हैं जो अपने लिए परसनली कार्स बिल्ड करवाते हैं अपने डिजाइन के हिसाब से अपनी चॉइस की अकॉर्डिंग डिजाइन करवाते हैं Rolls-Royce बोर्ट टेल सबसे एक्सपेंसिफ कार्स में से एक मानी जाती है जिसका प्राइज है 28 मिलियन डॉलर्स यानि की 202 करोर रुपीज इन इंडियन करंसी ये कार फुली हांड मेड है इस कार को क्लाइन्ट के अपोर्डिंग बनवाया गया है Rolls-Royce के क्लाइंट और Rolls-Royce के कोच बिल्ड डिजाइनर Alex Ennis ने डिजाइन किया था एलिस इनस ने बहुत टाइम इस car पर work करके इस car को build किया और जो honor है इस car के जिनों ने इस car को design करवाया है उनका नाम तो Rolls-Royce Company ने reveal नहीं किया है लेकिन उनकी शहा थी कि उनके लिए एक personally unique Rolls-Royce बनाएं जो एक luxury yacht की design में हो और उनकी इसी बातों को ध्यान में रखते हुए इस कार को हातों से बनाया गया है और साथ में ही Rolls Royce ने इस कार में टू रेफरीजेटर्स भी दिये गए हैं क्योंकि क्लाइन की डिमांड थी वो अपनी expensive wines इस कार में रख सकें और ये कार extremely rare है क्योंकि Rolls Royce company का कहना है कि वो ऐसी तीन कार सी बिल्ड करेंगे जिसमें से एक कार बन चुकी है और इस कार में वही engine लगा है जो Rolls Royce Phantom में यूज हुआ था 6.75L V12 Twin Turbo Engine Rolls Royce Board Tail को Swift Tail से inspire होके बनाया गया है यानि कि Board Tail Swift Tail का upgraded version है ये कार light brown और dark brown color की combination है और जो बाकी दो कार हैं जो under production में हैं वो दो कार अलग-अलग colors में बनेंगी इस कार की length है 5.9 meters Rolls Royce अपने हर एक कार को बनाने में कम से कम 6 months तक का वक्त लगाता है लेकिन Board Tail को बनाने के लिए पूरे 4 साल का वक्त लगा इस कार के honor को watches कर भी काफी शौक है इस वज़े से Rolls Royce ने Switzerland की मशूर watches company Bovet को इस कार के लिए दो लक्शूरियस watch बनाने को कहा एक driver seat के लिए और एक पीछे वाली passenger seat के लिए और इन watches की कीमत 1 million dollar से भी जादा है इस गड़ी की खासियत ये है जरूरत पढ़ने पर इसे हातों में भी पहना जा सकता है और चैन लगाकर इसे गले में भी पहना जा सकता है इस कार के रूफ को यूनिक तरीख के से डिजाइन किया गया है जिसे जरूरत पढ़ने पर खोला भी जा सकता है बाकी गाड़ियों की तरह बोट टेल के रूफ में भी स्टार लाइट हेड लाइनर का यूज किया गया है जो कि रात में स्टार्स को रीक्रियेट करते हैं और इस कार में रॉल्स रॉइस कंपनी ने फ्रेंट बंपर, रियर बंपर और साइट सेल्स में पूरा कारबन फाइवर का यूज किया है जिससे ये कार और भी लक्शिरी नजर आती है इस कार की टॉप स्पीड 260 किलोमीटर पर हवर है ये कार 4 सीटर है जो कि इसकी सीट्स बहुत जादा लक्शूरियस और कमफर्टेबल बनाई गई है इस कार में 15 स्पीकर का बस फोक आडियो सिस्टम साउंड दिया गया है इस सिस्टम को कुछ इस प्रकार से मोडिपाइट किया गया है जिसे कार का प्लाटफॉर्म साउंड बॉक्स की तरह इस्तमाल किया जा सकता है इस कार में आप बैठते ही पूरी दुनिया भूल जाएंगे तो आज की इस वीडियो में इतना ही उमीद है आप लोग को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी लाइक और शेर करना ना भूलें और कमेंट्स करके बताएं कि आप लोगों को ये कार कैसे लगी और आप अगर मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को दबाके ताकि आप लोगों को मेरी नई वीडियो का अपडेट मिलता रहे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में लव यू एवरिवान टेक केर और स्टे चून बाबाई